और चले इस बीच आपको कानपूर से बड़ी जानकारी दें कानपूर में जीकाव वाइरस ने लोगों की टेंशन बढ़ा दी है कानपूर में जीकाव वाइरस के अब तक 30 नए मामले सामने आ चुके हैं जीकाव वाइरस के मामले बढ़ने से प्रशासन भी सतर्क है पासन की टीम लगातार सतर्क दिखाई दे रही है और एंटी लार्वा फॉगिंग करवाई जा रही है ताकि इलाकों में साफ सफाई बनी रहे कालपूर में जीका वाइरस का खत्रा लगातार बढ़ता जा रहा है पिछले 24 गंटे में 30 नए संक्रमित एक बार फिर से निकला है और यह आकड़ा आप 66 के आज़ पास पहुंच गया है 66 संक्रमित जीका वाइरस के कालपूर में है और स्वास विवाग उजीला प्रसाचन सायूग टीमों के साथ सर्वे कर रहा है जाज कर रहा है हमारे साथ एसीम साब भी है और एसीमों साब भी है सबसे पहले बात करते तीस नए संक्रमित निकला आए है आपके सरे से आप लो बर्मन करने के लिए ताकि हम देख सेब और इसमें दो केस पुराने से सतरा केस नहीं आये हैं और सभी केस जो है उनके की जो पॉंटेट ट्रेसिंग हो चुकी है यहां पर लगातार जो है सुभ़ए शाम जो है सुभए दो घंटे शाम को जो घंटे फोगिंग कराई जा रही कि और जो हमारी सर्विल्णास्ताइम है सेंप्ल टीम जो उनके नजी की सेंप्लिंग हो चुकी है चोत पो पागई जितना बी यहां पर जो है वह कंप्लेट कर लिए हैं कितनी टीमें लगी हुई हैं टीम में कौन कौन है और कैसे रोक रहे हैं देखिए पहला केश जो हमारा यह निकला था यह एरफूस स्टेशन में काम करते हैं वहां पर हैंगर रहे हैं नमर साथ नमर उसके पीछे हमने ब्रीडिंग प्लेसे देखे तो उनके ब्रीडिंग था दिल्ली तो यह बराबर वाला घर जो है वहां पर वो मॉस्कुटो के आटी पीसियार में पॉस्टिव आया जिसके करण किया है कि हमें मालूम पड़ा कि यह जो मॉस्कुटों की रेंज होती है चार सो मीटर की तो चार सो मीटर में मॉस्कुटों फ्लाई करता है तो जो इंपेक्टेट्ड मॉस्वीटो जो है जरक चुका वह जिसको काटेगा उनको संकमण फैलंगा इसके लिए और वी तरीके चीता वाइर्स को रोका जा सके कानपूर से कैमेर मैं पंकर निगं के साथ रतीश तरुवेदी